नमस्कार साथियों KeyFact में आप सभी का स्वागत है। उम्मीद करता हूं कि आप सभी लोग बेहतर होंगे। सभी सनातनी और राष्ट्रवादी भाई बहनों से अपील रहेगी कि चैनल को Subscribe करिएगा, वीडियो को Like करिएगा और अधिक से अधिक लोगों तक Share कर दीजिएगा। दोस्तों, अरविंद केजरीवाल शराब घोटाला, supreme court, high court, district court, ये पूरा जो मामला चल रहा है बहुत लंबे समय से, इस मामले में कई सारे मोड़ आए। कल आप लोगों ने देखा किस तरीके से सुप्रीम कोर्ट ने अंतरिम जमानत दे दी केजरीवाल को। अंतरिम जमानत देने के बाद अजीब टाइप का फैसला आया कि पीएमएलए के मामले को तीन जजों की बेंच को रेफर कर दिया। लेकिन उससे ठीक एक दिन पहले सुप्रीम कोर्ट में इसी शराब घोटाले में जो उस समय के तत्कालिक शराब मंत्री थे, आबकारी मंत्री थे, मनीष सिसोदिया भी बंद है और लगभग लगभग डेढ़ साल से ऊपर हो गया, उनका भी मामला लगा हुआ था। साथ के साथ ईडी ने क्या कहा कोर्ट के अंदर, जो केजरीवाल ने ईडी से कहा, केजरीवाल ने ईडी से कहा कि जो विजय नायर है, जिसके ऊपर आरोप है कि वो मेरा आदमी है और वह साउथ लॉबी से पैसा उठा करके गोवा के चुनाव में खर्च किया, वह दरअसल मुझे रिपोर्ट नहीं करता था, वह सौरभ भारद्वाज और आतिशी मार्लिना को रिपोर्ट करता था। पहली बात। दूसरी बात क्या कही उन्होंने कि गोवा चुनाव में जब ये पूछा गया कि गोवा चुनाव में फंड कैसे मैनेज हुआ, तो अरविंद केजरीवाल ने कहा कि गोवा चुनाव में फंड कैसे मैनेज हुआ मुझे नहीं पता, ये दुर्गेश पाठक को पता है। गोवा चुनाव के समय पे दुर्गेश पाठक गोवा के प्रभारी थे। अरविंद केजरीवाल ने कहा कि वही फंड को मैनेज करते थे। तो एक तरीके से खुद को बचाने के लिए अरविंद केजरीवाल ने अपने साथियों को फंसाना शुरू कर दिया है। हालांकि इसमें कितनी सच्चाई है कितनी सच्चाई नहीं है, यह जांच का विषय है और जब ट्रायल चलेगा तो ये सारी चीजें दूध का दूध और पानी का पानी हो जाएंगी। लेकिन अरविंद केजरीवाल एक बात और कहते हैं, उनकी पार्टी जोर जोर से कहती है कि एक भी रुपया मिला नहीं। तो सबसे पहले जो ईडी ने सबूत पेश किए हैं उन सबूतों को दिखाऊंगा। साथ के साथ मनीष सिसोदिया के केस में क्यों एक सुप्रीम कोर्ट के जज ने कहा कि मैं इसकी सुनवाई नहीं कर सकता, मैं इस सुनवाई से अलग हो गया हूं, उसके बारे में भी बात करेंगे। यह है चैट, वो एक रुपए का नोट है। हवाला का कारोबार कैसे होता है अगर थोड़ा बहुत भी लोग जानकारी रखेंगे तो जानते होंगे, या इंटरनेट से भी आप खोज सकते हैं। एक नोट का सीरियल नंबर भेजा जाता है, जहां से पैसा उठना होता है वही सीरियल नंबर जिसको पैसा उठाना होता है उसको भेजा जाता है, और पीछे से पहले बात हो चुकी होती है कि कितना पैसा उस व्यक्ति को देना है। जो व्यक्ति जाता है वो सीरियल नंबर बोलता है, उस सीरियल नंबर के अकॉर्डिंग उतना पैसा वहां से वो उठाता है और जहां पहुंचाना होता है उसको पहुंचा देता है। सिंपल सी चीज है।
ये नोटों का जो आदान प्रदान हुआ है उसको ईडी ने खोज निकाला है और स्क्रीन पे आप लोग देख रहे होंगे। साथ के साथ किस टाइम पे, किस मोबाइल पे, कहां से मैसेज किया गया, उसकी पूरी टाइमलाइन भी ईडी ने पेश किया है। साथ के साथ बहुत सारे मैसेजेस हैं जो मोबाइल फोन्स में हैं। अब यहां एक और कहानी है। एक विजय चौहान नाम का व्यक्ति है, विनोद चौहान नाम का व्यक्ति है जो गिरफ्तार हुआ है, जिसने 24.5 करोड़ रुपए साउथ लॉबी से उठाए। उसके अलावा उसने उस पैसे को ले जाकर के गोवा के चुनाव में डंप किया। वह व्यक्ति भी ईडी के गिरफ्त में है, उसका बयान हो चुका है और जेल में है, बेल उसको भी नहीं मिली है, वो हाल फिलहाल में गिरफ्तार हुआ है। वो अरविंद केजरीवाल से डायरेक्ट टच में रहता था, अरविंद केजरीवाल को मैसेज करता था और अरविंद केजरीवाल उन मैसेज का रिप्लाई करते थे। यह बात भी निकल गई। अब आप सोचे होंगे कि ये कैसे मिला, अरविंद केजरीवाल ने तो अपने मोबाइल का पासवर्ड नहीं दिया। तो साथियों याद रखिएगा, जब आप कोई मैसेज रिसीव करते हैं या कोई मैसेज भेजते हैं तो एक एंड नहीं होता, दो एंड होता है। तो जो विनोद चौहान भेज रहा था उस, उसके मोबाइल से इस डेटा को निकाल लिया गया है। अरविंद केजरीवाल ने तो पासवर्ड दिया नहीं, आईफोन है उनके पास। खैर और देख लेते हैं क्या क्या चीजें हैं इसके अंदर। ये बहुत सारे मैसेज हैं गुड मॉर्निंग के, और ये काम है वो काम है, और श्योर है, ऐसे है वैसे, सारे डेटा हैं जिसको ईडी ने पेश किया कोर्ट। अब ये कहानी, ये थ्योरी बहुत पुरानी हो गई कि कुछ मिला नहीं है, मिला तो है गुरु। और यही कारण रहा कि सुप्रीम कोर्ट ने भी अंतरिम जमानत दी है और पीएमएलए के मामले में सुप्रीम कोर्ट ने तीन जजों को रेफर कर दिया। बहुत सारे लोगों को मामला समझ में भी नहीं आया और अंतरिम जमानत पे भी छह कंडीशन रख दी है। कंडीशन क्या क्या रख दी है कि आप सचिवालय में नहीं जाएंगे, पहली कंडीशन। दूसरी कंडीशन, आप किसी से मिलेंगे नहीं, फाइल पे साइन नहीं करेंगे, कैबिनेट की मीटिंग नहीं मिलाएंगे, सचिवों से नहीं मिलेंगे, सचिवालय में नहीं जाएंगे और गवाहों को प्रभावित नहीं करेंगे। इसमें गवाहों को प्रभावित नहीं करेंगे, ये थोड़ा हास्यास्पद है, लेकिन दूसरी तरफ सीबीआई ने पकड़ रखा है तो अरविंद केजरीवाल जेल से बाहर नहीं आने वाले हैं। लेकिन मनीष सिसोदिया भी जेल से बाहर आते हुए दिखाई नहीं दे रहे हैं। क्यों नहीं दिखाई दे रहे हैं? जज साहब ने कहा अभिषेक मनु सिंघवी से, या जो उनके और वकील हैं, कई सारे वकील इनके हैं ना, लेकिन अभिषेक मनु सिंघवी चूंकि चर्चित वकील हैं इस पूरे मामले में, इसलिए उनका नाम मैंने लिया। उनसे कहा कि हमारे भाई को कुछ दिक्कतें हैं, मतलब जो जज साहब हैं वो बता रहे हैं कि जो दूसरे जज साहब हैं उनको दिक्कतें हैं। सिसोदिया की याचिका पर सुनवाई से क्यों हुए सुप्रीम कोर्ट के जज अलग? इस मामले को भी जस्टिस खन्ना सुन रहे हैं, याद रखिएगा, वही जस्टिस खन्ना जो केजरीवाल के मामले को भी सुन रहे थे, क्योंकि एक ही जज के पास इस तरीके का मामला रहेगा तो उनको इसमें जो जो चीजें हैं, सबूत है, उसकी जानकारी रहेगी। सिंपल सी चीज है, इसीलिए मुझको लगता है रजिस्ट्री ने इनको रजिस्टर किया है या चीफ जस्टिस ने इनको अलॉट किया है। खैर, वो निजी वजहों से यह मामला सुनना पसंद नहीं करेंगे। वो निजी वजह क्या थी? क्या उनके ऊपर भी इसी तरीके का कोई दबाव था जज साहब के ऊपर, जिस तरीके से दो जज लोगों ने फैसला दिया, अंतरिम जमानत दे दी बिना आ, मतलब आप क्या कह सकते हैं उसको, बिना पीएमएलए की धारा 19 को संज्ञान में लिए हुए, और पीएमएलए की धारा 19 के लिए बोल दिया कि ती, ती, तीन जजों की बेंच जो है वो देखेगी, या तीन जजों की बेंच जो ईडी के इन मामलों पे फैसला देगी उसका इंपैक्ट इस पे पड़ेगा, इसलिए ये जज साहब अलग हो गए। जो भी हो, कारण तो इन्होंने निजी बताया, लेकिन ऐसी क्या निजी कारण है कि आप एक पर्टिकुलर मामले में सुनवाई नहीं करेंगे? सुप्रीम कोर्ट के जस्टिस संजय कुमार ने आप नेता और शराब घोटाले में आरोपी मनीष सिसोदिया की एक याचिका पर सुनवाई से खुद को अलग कर लिया। गुरुवार को जस्टिस संजय कुमार ने दिल्ली के पूर्व डिप्टी सीएम मनीष सिसोदिया को उस याचिका पर चल रही सुनवाई से खुद को अलग कर लिया, जिसमें सिसोदिया ने आबकारी मामलों में जमानत याचिका पर नए सिरे से विचार करने का आग्रह किया था। सुप्रीम कोर्ट चार पांच बार ठुकरा चुका है मनीष सिसोदिया की जमानत याचिका को। aamaadmiparty में बड़ा जश्न हो रहा था, पटाखे छूट रहे थे, सारी चीजें हो रही थी, अरे बताइए बताइए क्या हो गया। लेकिन इस मनीष सिसोदिया के बारे में भी तो बता दो भाई कि इसको तो कुछ नहीं मिल रहा है, जमानत भी नहीं मिल रही है। एक बात जान लीजिएगा, ये मामला फर्जी नहीं है, और जब तक मेहरबानी है थोड़ी जुडिशरी की तो ये ढील मिली हुई है, फंसेंगे तो, और कम से कम तीन साल और ज्यादा से ज्यादा सात साल के लिए इसमें सजा भी होगी। लेकिन अरविंद केजरीवाल जिस तरीके का दाव चल रहे हैं, वो चाहते हैं कि कोई फंस जाए, मैं बच जाऊं। अदरवाइज अभी तक तो सौरभ भारद्वाज और आतिशी मार्लिना का नाम सुनाई दे रहा था, दुर्गेश पाठक का भी नाम आ गया। ये कैसे आ गया, ये अपने आप में समझने वाली बात है। और क्या हुआ कोर्ट में? सुप्रीम कोर्ट ने जैसे ही न्यायाधीशों के बेंच के समय यह याचिका आई, जस्टिस खन्ना ने कहा कि हमारे भाई को कुछ दिक्कतें हैं, वो निजी वजहों से इस मामले में सुनवाई करना पसंद नहीं करेंगे। अदालत ने सिसोदिया की तरफ से मौजूद वरिष्ठ वकील अभिषेक मनु सिंघवी ने अदालत से यह कहते हुए याचिका को जल्द सुनवाई की गुहार लगाई कि काफी समय काफी अहम है। उन्होंने कहा कि दोनों ही केस में अभी तक ट्रायल पूरा नहीं हुआ है। सुप्रीम कोर्ट की बेंच ने कहा कि दूसरी बेंच इस याचिका पर 15 जुलाई, जुलाई को सुनवाई करेगी। तो 15 जुलाई को तीन जजों की बेंच मनीष सिसोदिया के लिए सुप्रीम कोर्ट में बैठेगी, जिसमें खुद जस्टिस खन्ना होंगे।
अब 15 जुलाई को क्या देते हैं फैसला, ये अपने आप में महत्वपूर्ण होगा। और इन दोनों फैसलों का इंपैक्ट इस पूरे केस पे क्या पड़ेगा जो केजरीवाल को दिया है उसका, और प्लस तीन जजों की बेंच जब बैठेगी पीएमएलए की धारा 19 का रिव्यू करने के लिए, उसका इंपैक्ट क्या पड़ेगा ये आने वाले समय में पता चलेगा। लेकिन एक बात मान लीजिए कि जनता के मन में इस पूरे केस को लेकर के जिस तरीके से delhi high court का फैसला आया, जिस तरीके से सुप्रीम कोर्ट का फैसला आया, जिस तरीके से जमानत का ही हो रहा है, अभी ट्रायल नहीं चल रहा है, ध्यान दीजिएगा। aamaadmiparty ऐसी पार्टी है जो ट्रायल में ही जश्न मना देती है कि हम अपराधी नहीं हैं। ये अद्भुत है। सुप्रीम कोर्ट के जज साहब को वो देखना चाहिए कि आपने ट्रायल बिना चले हुए ही जमानत पे, सिर्फ जमानत मिल जाएगी इसी पे खुशी मनाई जा रही है, अंतरिम जमानत पे भी कह दिया जा रहा है अरे भैया कुछ नहीं है, एकदम सब कुछ बढ़िया चल रहा है। हद है यार, मतलब क्या कहा जाए इसको। अच्छा, एससी से खारिज हुई थी सिसोदिया की याचिका। 21 मई के फैसले को चुनौती देते हुए शीर्ष अदालत का रुख किया, जिसमें जमानत याचिका खारिज कर दी गई थी। 4 जून को भी इनकार कर दिया था। पिछले साल से जेल में बंद है मनीष सिसोदिया। अब आप खुद सोचिए, आप सोच रहे होंगे कि यार एक बार बताओ कि यार अदालतों के पास सिर्फ यही शराब का केस और मनीष सिसोदिया और अरविंद केजरीवाल, मनीष सिसोदिया और अरविंद केजरीवाल, इन्हीं का मामला सुनने के लिए है क्या? और कोई मामला नहीं है भाई? तुरंत तुरंत याचिका स्वीकार कैसे हो जाती है, सबसे बड़ा सवाल है। और दूसरा सबसे बड़ा सवाल यह है कि भैया जिस कोर्ट से जमानत याचिका खारिज हो जा रही है, उन्हीं कोर्टों में बार बार अपील की जा रही है, री अपील की जा रही है, डबल बेंच, ट्रिपल बेंच, ये क्यों क्यों किया जा रहा है? आपको पता है, सिंगल जज ने खारिज की, डबल जज ने खारिज की, अब तीन जज बैठेंगे और इस पे पुनः विचार करेंगे कि इनको जमानत दी जानी चाहिए या जमानत नहीं दी जानी चाहिए। लोग कहते हैं कि करप्शन दूर करना सरकार का काम होता है, एजेंसी का काम होता है, इसका नहीं भैया, करप्शन दूर करना है तो इसमें सबको लगना पड़ेगा, एक आदमी का काम नहीं है। और डेढ़ साल से जेल में है, उनके बिना दिल्ली चल रही है, तो दो महीने ढाई महीने में ट्रायल शुरू होने वाला है, दो ढाई महीने और जेल में रखने दो, जब ट्रायल शुरू हो जाएगा तब तो सबको जमानत मिल ही जाएगी। सिंपल सी चीज है, कानून है इस देश का कि जिस दिन से ट्रायल शुरू होगा उस दिन से जमानत का प्रोसेस शुरू हो जाएगा। क्योंकि ट्रायल जब शुरू हो जाता है तो मान लिया जाता है कि जितने भी सबूत और जितनी भी चीजें उससे जुड़ी हुई वो अदालत को सौंप दी गई हैं, वो अदालत में पेश कर दी गई हैं, या अब इनके छूटने के बाद बाहर गवाहों को लेकर के, सबूतों को लेकर के कोई इंपैक्ट नहीं पड़ेगा। लेकिन पूरी मीडिया ने एक बार भी अरविंद केजरीवाल से नहीं पूछा कि तुम्हारे फोन में ऐसा कौन सा जादुई चीज रखी हुई है कि तुम पासवर्ड क्यों नहीं दे रहे हो, दे दो ना भाई पासवर्ड। अब कानूनी देश का ऐसा है।
Narco test, brain mapping test जब तक नहीं होगा ना, तब तक इस देश से आप कचरा साफ कर देंगे, यह संभव नहीं है। दोषी है कि दोषी नहीं है, यह सबूतों के आधार पर नहीं तय हो रहा है, यह तो मानवीय आधार पर तय हो जा रहा है। कोई जज कह दे रहा है कि हम पढ़ेंगे ही नहीं, क्या सबूत है, जमानत जाओ, वो भी वेकेशन बेंच। आपने कभी ऐसा सुना है? आपने कभी नहीं ऐसा सुना होगा। मैं भी कानून की बहुत सारी पुस्तकें पढ़ा हूं, हजारों से अधिक केस स्टडियां की हैं, केसेस में आए हुए फैसलों की स्टडी की है, लेकिन कभी ऐसा नहीं देखा जिस तरीके का रवैया इस समय चल रहा है कोर्टों के अंदर। और इस साख को बचाने का काम किसी सरकार का नहीं, ये खुद कोर्टों का है कि भैया जैसे ही फाइल लेके पहुंचते हैं वैसे ही हाँ हाँ कल आ जाओ, सुनवाई हो जाएगी तुम्हारी। अच्छा ठीक है, चुनाव लड़ना है, ठीक है, तुमको जमानत दे दिया गया। अच्छा बड़ी बेंच को मामला जानना है, तुम फिर अंतरिम जमानत ले लो। तो भैया सिसोदिया उसोदिया जितने भी लोग हैं सबको जमानत दे दीजिए, काम खत्म कर दीजिए, या एक लाइन में लिख दीजिए कि सब केसी फर्जी है। और नहीं तो जो सिस्टमेटिक प्रोसेस है, जो कानून है, उसके अकॉर्डिंग चलिए, ताकि जनता का विश्वास जमा रहे कि नहीं ठीक है। जुडिशरी में जब मामला जाता है तो जुडिशरी में लेट भले हो, लेकिन कम से कम न्याय तो होता है। न्याय की बात हो रही है यहाँ। तो होप दोस्तों एनालिसिस आप लोगों को पसंद आया होगा। पसंद आया होगा तो चैनल के लिए कंट्रीब्यूट करिएगा। फोन पे Paytm का नंबर स्क्रीन पे दिया हुआ, आप इसके थ्रू डोनेट और कंट्रीब्यूट दोनों कर सकते हैं। साथ के साथ अधिक से अधिक लोगों तक शेयर करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर करवाइएगा। बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, जय श्री राम।